नमस्कार दोस्तों आप सभी का फिर से एक बाद स्वागत है यूटुब चैनल में स्वाओ पर आज का वीडियो के टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक चीज इंपॉर्टेंट मैं आपको एक चीज बता दू कि इतने सारे डेट्स में अभी तक हो जुक है MTS के फिर भी स्ट में इन्होंने बताया कि जो पैटर्ण वाए एक्जाम का चेंज मतलब कि यह ऑनलाइन किया गया है और जो कॉस्टेंस है वह 2500 मार्क्स के कर दिया गया है इत सेक्षें 25 मार्क्स लेकिन नोट 2 में अगर हम पर हैं देर इस नो चेंज विद रिगार्ड तो मैक्सिम मार्क्स म अभी 2017 में जो कंड़क्ट हो रहा है सब्टेंबर से लेके अक्टूबर तक जो एक्जाम चलेगा उसके बाले में हम बात करेंगे जो लास्ट वीडियो हमारा अप्लोड हुआ था एक्सपेक्टेड कट आफ के बारे में तो उसमें यह पांच स्टेट्स नहीं दिये गया थ तो हम स्टेट्स के रिवीव लेने के बाद आज इन पांच स्टेट्स का एक्सपेक्टेड और फाइनल मेरिट में कितना हो सकता है इसका मेरिट कितना जा सकता है लास्ट येर के एकॉर्डिंग अगर हम कैलकुलेट करें तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा हर चीज़ को समझिए और एक चीज़ हमेशा ध्यान रखें कि जो कट ओर मार्कस उर फाइनल इल्मेट जो बनता है उसमें काफी डिफरेंश आता है। इसकिसी स्टेट में कट नसिप के फाइनल मेरिट बन जाता है इसके से इस्टेट में तो जो इन दोनें बीज का जो ए of marks ही final merit बन जाता है किसी किसी state में तो जो इन दोने बीच का जो एक phase होता है descriptive descriptive को आप lightly ना लें क्योंकि descriptive अगर आपको याद हो तो last year descriptive का cut-off है वो 40 marks गया था general category के लिए और 50 में 40 marks score करना tough होता है इस जिसको आप बिल्कुल ध्यान रखें तो आप descriptive पे focus करें जिनका exam हो चुका हो अब तक first tier one अगर जिनका हो चुका हो descriptive पे ही focus करें आप क्योंकि descriptive के कारण अगर आप qualify ना कर पाएं तो पीटी में अच्छा marks हो और descriptive के करन आप रह जाएं तो यह आपको शायद चाना लगे तो इसलिए आप descriptive पे बिल्कुल ध्यान दे और चलिए आप हम वीडियो स्टार्ट करते हैं देखिए expected cut-off marks जो यह reason है क्योंकि वहां से काफी जादे applicant होते हैं तो इस वैसे वहां का cut-off जो हाई हो जाता है तो यह पांच states का दिया गया है अगर इस बीच में आपका marks है अब जिस भी category में है अगर इसमें आपका marks है तो बिल्कुल आप सेफ हैं आपको चिंता करने की जुरत नहीं है इससे ज़्यादा cut-off नहीं हो सकता है और इससे कम भी कम का भी chance नहीं है कि इससे कम भी cut-off हो सकता है तो इस बीच में अगर आपका marks है तो आप बिल्कुल सेफ हैं आप descriptive के लिए preparation करना है start कर दे जो अब तक ना किये हो और जिनका exam अभी तक नहीं हुआ है तो आप इसको देख लिए जिए इस हिसाब से आप preparation कीजिए कि कैसे आपको score करना है उसके बाद अगर हम expected final merit की बात हम करें तो देखिए cut-off से ऐसा देखा जाता है जो cut-off होता है उससे 5 या 7 marks जो होता है वो minimum ज 115 जो है final merit तयार होता है जहरकान का तो 115 जो होगा वो जो सबसे last student होगा जिसका 115 marks होगा वो select होगा मतलब कि जो topper होगा जो states से उसका 140 भी हो सकता है 125 भी हो सकता है लेकिन minimum marks जो है आपको 100 इसके बीच में लाना ही परेगा final merit के लिए तो यह अब जिस भी states में है ये चेक कर लिए अगर आपका marks इस बीच में है या इस से जादा है तो आप बिलकुल final merit में select होंगे लेकिन बस आपको एक चीज़ दिहान रखना है कि descriptive paper आप बिलकुल अच्छे से करें तो cut-off descriptive का काफी high रहता है अगर हम MTS की बात करें तो CGL में ऐसा नहीं होता है वो सिफ qualifying होता है तो 33% marks होता है उसका reason है क्योंकि मेंस उसका tier 2 मेंस के कारण उसका qualifying 33% से marks रखा जाता है तो अमीद करता हूं कि आपको वीडियो यह पसंद आया हो और कोई डाउट हो इस वीडियो से डिलेटेट तो प्लीज कमेंट करें और किसी भी तरह का डाउट हो एक्जाम से डिलेट और लेटेर लास्ट